नवरात्री और दशहरा के बाद अब धन तेरस से लेकर छट पूजा तकी तैयारिया शुरू हो चुकी है दिवाली के दौरान कई बड़े तिवहार मनाए जाते हैं जिसमें धन तेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, भाई दूज और छट पूजा शामिल है हिंदु धर्म में ये सभी शुब माने जाते हैं और खास होते हैं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे धन तेरस की, जानेंगे कि आखिर धन तेरस क्यों खास होता है, इस दिन कौन से देवी देवता की पूजा की जाती है साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि इस साल धंतेरस का क्या शुब महूरत है और इस दोरान क्या खरीदना सबसे अच्छा माना जाता है तो इस धंतेरस जिन्दगी में खुशाली लाने के लिए आपको क्या क्या करना होगा इसके लिए इस वीडियो को अंत तक देखें पूरी जानकारी के लिए हमने देवघर के प्रसिद जोतिशाचारे पंडित नंद किशोर मुदगल से खास बाचीत की है तो सबसे पहले हम आपकी कन्फिूजन दूर कर देते हैं कि धंतेरस की क्या तारीक है जानकारी के लिए बता देते हैं कि धंतेरस कारतिक मास के कृष्णिपक्ष की त्रियोदिशी तिथी को मनाया जाता है इस साल 29 अक्टूबर को धंतेरस का तियोहार मनाया जाएगा जोतिशाचारे बताते हैं कि इस साल त्रियोदिशी तिथी की शिर्वात 29 अक्टूबर सुभा आठ बच कर 31 मिनिट पर होगी इसका समापन अगले दिन यानी 30 अक्टूबर को सुभा 7 बच कर 18 मिनिट पर होगा धंतेरस पर माता लक्षमी के साथ धन के देवतात उबेर और धन मंत्री की पूजा की जाती है जैवावा विद्धिनाथ हरहर महादेव धन तेरस जो है या धन त्रियोदिशी धर्तिक महीना के क्रिस्न पक्ष की द्वादसी उपरां त्रियोदिशी को मनाया जाता है तो इसमें कोई कन्फियूजन करने की बात नहीं है 29 अक्टूबर मंगलवार को धन वन तरी यानि धन त्रियोदिशी जिसको धन तेरस कहते हैं उस दिन मनाया जाएगा और उसी दिन जम का दीप भी जलेगा दिवाली के फिक दो दिन पहले यह होता है उस दिन जम का दीप भी जलेगा और 29 अक्टूबर मंगलवार को धन त्रियोदिशी का धन तेरस का पर मनाया जाएगा इसमें कोई confusion की बात नहीं है दूसरे दिन 30 तारिक जो है धनवंदरी जयन्ती है उस दिन धन्तेरस नहीं मना जाएगा 29 अक्टूबर मंगलवार को धन्तेरस मनाया जाएगा धन्तेरस क्यों खास होता है अब हम आपको ये बता देते हैं जोतिशा चारे बताते हैं कि किसी व्यपार को शुरू करने के लिए धन्तेरस का दिन सबसे खास होता है साथी माता लक्ष्मी और कुबेर देवता की पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है इस त्रियोदशी तिथी से ही दिपावली की शिरुवात हो जाती है तो चलिए अब ये जानते हैं कि धन्तेरस के दिन क्या करना सबसे शुब होता है धन्तेरस पर बरतन, सोना, चांदी, पीतल या किसी भी तरहां का अभुशन खरीदना सबसे शुब माना जाता है इस दिन वाहन की खरेदारी भी शुब माने जाती है आईए अब ये जानते हैं कि इस साल धन्तेरस कैसे खास है दरसल साल 2024 में धन्तेरस के दिन शिव वास के साथ प्रदोश वरत भी है इस दिन शुब योग का निर्मान हो रहा है ऐसे में ये जानना ज्यादा जरूरी हो जाता है कि धन्तेरस के दिन किस समय खरेदारी करना सब आठ बच कर बारा मिनिट तक रहने वाला है ऐसे में आप इस बीच किसी भी नए सामान की खरिदारी कर सकते हैं तो इस धंतेरस माता लक्ष्मी और कुबेर देवका की पूजा राधना जरूर करें सच्चे मन से उन्हें याद करें इससे आपकी जीवन में धन की भडोतरी अगर आप धंतेरस से जुड़े किसी भी सवाल का जवाब चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते रहे लोकले टीम